जयशी राम फ्रेंड्स, once again welcome back to my youtube channel मैं travel buddy Gopal स्वागत करता हूँ आप लोगों का एक नए सफर, एक नए टूरिस्ट अट्रेक्शन की और आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ देहरादून के टूरिस्म के बारे में साथी साथ महां के प्रमुक परेटन इस्तल और उसके अलावा अधिक से अधिक गुमने की जानकारी आप लोगों के साथ में आज की इस वीडियो में मैं साजा करने वाला हूँ तो फ्रेंड्स आगे पढ़ने से पहले कहना चाहूँगा कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है जो लोग नहीं है प्लिस सब्सक्राइब तो माई यूट्यूब चैनल और साथ ही साथ नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को जरूर दबाएं so that आप लोगों को मेरे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें फ्रेंस उत्तराकंड राज्जी में दून गाटी के बीच इस्तित देरादून भारत के दर्शनिये इस्तलों में से एक है उत्तराकंड राज्जी की राजदानी देरादून परिटकों के मध्य भहुती लोगप्रिया हिलिस्टेशन है जो फेमिली वेकेशन, फ्रेंस टूर और कपल्स के घुमने के लिए उत्तराकंड की परफेक्ट हॉलिडे डेस्टिनेशन है उत्तराकंड राज्जे में गड़वाल हिमाले की एक सुन्दर प्रष्टबूमी परिस्तिद देरादून समुदर तल से 1400 फिट की उचाई परिस्तिद है बारत के दर्शनिये इस्तल देरादून के नजदीक एक और अन्य परिटक इस्तल मसूरी भी है जो परिटकों को बहुत ही अधिक आकरशित करता है तो यदि आप लोग भी देरादून और यहां की प्रमुप परिटेन इस्तलों के बारे में जानना चाते है तो आज की मेरी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें देरादून शहर का नाम दो अलग-अलग शब्दो देरा और दून से मिलकर बनता है देरा का अर्थ है घर और दून का अर्थ हिमालई और शीवालिकों की बीच की घाटी अर्ता देरादून एक खुबसुरत घाटी में इस्तित है गुमने से पहले सबसे पहला जो टॉपिक आता है वो यह रहता है कि आप लोग अपने डेस्टिनेशन तक किस प्रकार से पहुँच सके हैं तो आप लोग बता दू कि देहरादून आप लोग बाई ट्रेन, फ्लाइट और बाई बस सभी रगादनों से पहुच सकते हैं बाई ट्रेन यदि आप लोग इस ओप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो आप लोगों को बता दू देहरादून रेल्वे स्टेशन सहर के देश को देश के सभी प्रमुक शहरों से जोडता है जैसे डैली, मुंबई, कौलकत्ता, लगनाउ, कौलकत्ता, वाराणसी और बडोदरा रेल्वे स्टेशन से बाहर निकल कर आप यहाँ चलने वाले आटो रिक्षा या टैक्सी किराय पर लेकर देरादून शहर घुम सकते हैं आप लोगों को बता दू कि इस स्टेशन की कनेक्टिविटी काफी अच्छी है और यह देश के सभी प्रमुक रेल्वे स्टेशनों स जुड़ा हुआ है नेक्स्ट ऑप्शन है बाई बस या फिर बाई रोड आप लोगों को बता दू देरादून एने सेवंटी टू के माध्यम से देश के अन्य प्रमुक शेहरों से सडकमाग के जरिये बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है देरादून में ISBT बस स्ट लाइट तो आप लोगों को बता दू यदि आप लोग देरादून जाने के लिए हवाई माग का चुनाओ करते हैं तो लगब 22 किलोमेटर की दूरी पर दक्षिन पूर्म में इस्ति जॉली ग्रांट एरपोर्ट इसे देरादून हवाई अड़े के नाम से भी जाना जाता ह यहाँ पर आप लोग देश के सभी प्रमुक एरपोर्ट या फिर शेहरों के से आ सकते हैं अब बात कर लेते हैं देरादून के फैमस फूट के बारे में यानि कि देरादून के जाइके के बारे में दोस्तो देरादूर भूमने वाले परेटर यहां की प्रसिद्ध भोजन सामगरी का लुथ उठाना चाहता है तो आपको मैं वता दू कि देरादूर में कुछ प्रसिद्ध फुट है जैसे दोस्तो यहां के जो इस्थानिय विंजनों में कंडली का साथ गहत की दाल, आलू के गुटके, निम्बू, काफली, गुलगुला के साथ-साथ कुछ अन्य पारंप्रिक मिठाई भी शामिल है जैसे की बाल मिठाई, अर्सा और जंगोरा की खीर को आप लोग चक सकते हैं आप देहरादूर में उत्तर भारती है, चीनी, इटालियन, साउथ इंडियन, थाई, तिबबती और कॉंटिनेंटल विंजनों का आनन्द भी ले सकते हैं तो इसी के साथ में आप हम लोग बात करेंगे आपके स्टे के बारे में फ्रेंश देहरादूर आने वाले प्रेटक यदि यहां होटल की तलाश में हैं तो आप लोगों को बता दू, देहरादूर में लो बजट से लेकर हाई बजट तक होटल सुपलद है जिने के आप लोग अपनी सुविदा अनुसार चुन सकते हैं इनका बजट दोस्तो पांसो रुपे से लेकर पचास एयार तक है यहां पर दोस्तो फाइस्टार होटल भी है और बजट हॉमिस्टेज भी है यह दोस्तो आप लोगों के उपर है कि आप लोग कौन से स्टे को चुनते हैं अब यहां पर बात होती है best time to visit देहरादून की देहरादून गुमने जाने का सबसे अच्छा समय मार्थ से जुन महीने को माना जाता है क्योंकि यह वर समय होता है जब मौसम बहुती साफ होता है और इस मौसम में आपको बारिश या ठंड की परेशानी भी नहीं होगी इस मौसम में देहरादून शेहर को यहां के दरसनिय स्थलो और साहसिक गतिवीदियों का आरण लेने के लिए परेटक दूर दूर से आते हैं इस समय के दोरान यहां अधिकतमत आकमान 35 डिगरी सेल्शियस और नियूंतियम 17 डिगरी सेल्शियस तक आख आ जाता है अब आती है दोस्तों टूरिस प्लेस आप लोगों को बता दू कि देहरादून में काफी जाधा टूरिस प्लेस हैं इन में से 15 टूरिस प्लेस के बारे में आज की मेरी इस वीडियो के अंदर में आप लोगों के साथ में डिसकस्ट करने वाला हूँ आप से पहले आता है राजाजी नेशनल पार्क देहरादून में इस्तित यह पार्क वनस्पतियों और जीवों में प्रसूर्शतार से सम्रद्ध है और प्रकरती प्रेमियों वन्यजी उत्साईयों के लिए लोगों के लिए एक शांदार छुट्टिया बिताने का इस्थान है बागों और हातियों के लिए प्रसीद राजाजी नेशनल पाक को हाली में भारत सरकार द्वारा टाइगर रिजव का दर्जा भी दिया गया है यह वन शेत्र में साल, सागीन और अन्य जाडियों के लिए लोगप्रिय है नेक्स्ट अब हम लोग बात करेंगे चैट्वूड हॉल के बारे में यहाँ पर भी आप लोग दोस्तों गुमने के लिए जा सकते हैं और भारत की शोर्य गाथा को आप लोग देख सकते हैं नेक्स्ट अब शॉपिंग के लिए मशूर पल्टन बजार देहरादून में खरीदारी करनी के लिए यहाँ का पल्टन बजार एक शांदार विकल्फ है देहरादून के इस बजार से आप लोग मसाले एडिबल्स का चुनाव कर सकते हैं भीडबार से बरे इस बजार में देहाती जलग देखने को मिलती है और यह काफी सस्ता बजार है दोस्तों एक बजट फ्रेंडली बजार आप लोग इसे कह सकते हैं नेक्स्ट है ट्रैकिंग देहरादून आने वाले सासिक परिटकों के लिए ट्रैकिंग एक शांदार गतिवीदी है जिसका लुट्फ यहां आने वाले परिटक बखू भी उठाते हैं जोर्ड एवरेस, जौला देवी, भादराज मंदिर, दून गाटी, डाक पत्तर, शिवाली परवतमाला, आसन बेराज कुछ इस्तानों का आनन्द है यहां पर आप लोग ट्रैकिंग का भरपूर आरंद उठा सकते हैं दोस्तों नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे फॉरर्स रिसर्च इस्टिटूट यारी वन अनुसंदान संस्तान देरादून के बारे में बारत में वानी की अनसंदान के शेतर में इस्तित यह प्रमुक संस्तान उतराकन की राजदानी देरादून में है फॉररेस रिसर्च इस्टिटूट का खुबसूरत विशाल परीशर मीडिया को भी अकरशित करता रहता है इस इस्तान का उपयोग विबिनन बॉलिविट फिल्मों को फिल्माने के लिए भी किया गया है फ्रैनिक्स तपवन मंदीर एक पवितर इस्तान है जो देरादून शेहर से लगबग 5 किलो मीटर की दूरी पर गंगा नदी के टट पर इस्तिध है यह मंदीर चारो तरब से हर्याली से घिरा हुआ है जो और अधिक अकरशित लगता है यहां आने वाले परेटकों को यहां के शांत वातावरण में अपने मन को शांती प्रदान होती है सबसे दिल्चस्प बात यह है कि इस मंदीर का नाम तपोवन शब्द दो शब्दों से लिया गया है तपस्या जिसका अर्थ है कठोर और वान जिसका अर्थ है वन से लिया गया यह शब्द है जोनल मूजियम देरादूल जोर्नल म्यूजियम मानव जाती की उत्पत्ती विकास और जिविकासे संबंदित कला करतियों और संग्रा के लिए लोगों के बीच लोगप्रिय है यह जोर्नल म्यूजियम यहां की संस्कृती जीवन इस्थितियों और हिती रिवाजों का गवा है इस तंगराले की इस्तापना सन 1971 में की गई थी आपकेश्वर मंदीर देरादुन शेहर के केंदर से लगबग 7 किलोमीटर की दूरी परिस्ती थे बगवान शेव को समर्पित आपकेश्वर मंदीर और यह मंदीर परिटकों को अपनी और अकरशित करता है यह शर्द्य मंदीर एक नदी के किनारे इस्ती थे जो कि इसे एक अधित्त्य पवित्रता प्रदान करती है एक शिवलिंग मंदिर के मुख्य परी सर में नहीं थे और शिवलिंग पर लगातार छट से पानी टपकता रहता है जिसे देखने के लिए लोगों की लंबी भी लगी रहती है माना जाता है कि इस गुफा को गुरुद दुरुनचारिय ने बसाया था और यह दुरुन गुफा के नाम से भी प्रसित दहे शिवाली क्रेंज के आदार पर इस्तीत माल्ची डियर पाक एक प्राणी उद्यान है यह दो सिंग वाले हीरन, मोर, बाग, नीलगाएं और कई अन्य जीवों के लिए निवास इस्तान है यहां आने वाले सभी प्रक्रिती प्रेमियों के लिए स्वर्ग की तरह प्रतीत होता है माल्ची डियर पाक की सुंदर्ता समय बिताने के लिए बहुती अन्मोल है वनस्पतियों और जीवों से समरिद्द यह पार्क शहर के व्यस्त जीवन से दूर रहने और आराम करने के लिए एक शांदार परेटक इस्तल है कि यदि आप लोग भी शहर की भीड़बार दिर बड़ी जिन्दगी से दूर जाना चाहते हैं और देरादून ही आप लोग गूम रहे हैं तो आप लोग इस जगा को भी जरूर विजिट करें तेरादून में इस्तिक फन वैली परिवार और दोस्तों के साथ जाने के लिए एक आदर्श जगा है आप यहां पूरा दिन उत्सा पूर्व ढंग से बिता सकते हैं फन वैली में एक विशाल आंतरिक परिशर, बहु एंजन रैस्तरा, कियोस्क, रोमांचकारी सवारी और आवास इस्तान है जिसमें एक शानदार वाटर पार्क डिलक्स कमरेश शामिल है फन वैली में हाली में छुट्टी के दिनों में परिटकों की भारी संक्या को देखने को मिलती है यहां समेलन कक्ष, पाटी हॉल और शानदार कोटेज जैसी सुविदाएं आपको मिल जाएगी हर की दुन देरादुन शहर की हलचल से दूर इस्थित एक खुबसूरत पालने के आकार की घाटी है जिसका सोंदर ये देखते ही बनता है इस घाटी की उच्चाई समुदर तल से 3566 मिटर है यह इस्थान परिटकों के लिए ट्रैकिंग ब्रहमन की अधिकता प्रदान करता है हर की दुन घाटी को देवताओं की घाटी के रूप में भी जाना जाता है तिबबत में निगम्मा इस्कुल के छे प्रमुक मटों में से एक माइंड रॉलिंग मट की इस्तापना सन 1676 में रिगजिन तेरदक लिंगपा के द्वारा गई थी जिसके बाद में सन 1965 में विक्षो की एक समू के साथ खोचेन रिन पोचे द्वारा देरादून शेहर में फिर से इस्तापित किया गया माइंड रॉलिंग मट देरादून का एक खुबसूरत परेटक इस्तल है जहां सेकडों की संक्या में परेटक आते हैं कई वर्गों के साथ एक वास्तुशिल्प उत्करस्ट करती होने के नाते माइंड रॉलिंग मट को देखना किसी आस्चर्य से कम नहीं है कई सुंदर उद्यान, बड़े शेत्र और एक इस्तूप सभी बटवठों में इस्तित है देरादून में लच्ची वाला एक लोगप्रिय पिकनिक देस्टिनेशन माना जाता है यहां की शांदार हरियाली और मानवगती वीदियो के लिए यह इस्तान बहुत अधिक चर्चा में रहता है लच्ची वाला देरादून शेहर से एक छोटी ड्राइव पर इस्तित है और दोस्तों यदि आप लोगों ने यहां तक वीडियो देख ली है तो प्लीज सब्सक्राइब तो माई यूट्यूब चैनल आई लाइक दिस वीडियो आप लोगों को मेरे वीडियो के नॉटिफिकेशन मिलते रहें और नए नए देस्टिनेशन्स के बारे में आप लोग जानते रहें देरादून से लगबग 9 किलो मीटर की दूरी पर इस्तित रोबर्ज गुफा एक प्राचिन अजबुद गुफा है जो परिटकों को अपनी और आकरशित करती है 600 मीटर लंबी नदी की गुफा यहां के इस्तानिये लोग गुच पानी के नाम से भी जानते हैं रोबर्ज गुफा को मुक्य भागो में विवाजित किया गया है जो कि हैं दो इसकी उच्चतम गिरावट 10 मीटर लंबी आकी गई है रोबर्ज गुफा अपनी अनूटी प्राक्रतिक गटनाओं के लिए जानी जाती है पते हैं कि इस इस्तान का उप्योग ब्रीटिस राजजी के दोरान लूटे रे छुपने के लिए भी करते थे रोबर्ज गुफा गुमने के लिए परिटकों को कोई भी शुलकदा नहीं करना होता है शास्त्र धारा जलप्रपात यहां देहरादून में इस्तीते खुपसूरत परेटा की स्तल है जो देहरादून शेयर से लगबग 11 किलोमीटर की दूरी पर इस्तीत है शास्त्र धारा का साब्दी करते दफ थाउजन्ट फॉल्ट स्प्रिंग इस इस्तान पर जर्ने, गुफाएं, सीडियां और खेती की जमीन भी शामिल है यह इस्तान उन जर्नों और गुफाओं के लिए भी जाना जाता है जिन में पानी चुना पत्तर के स्टलेक्टाइट से टपकता है यह इस्तान आकरशित फोटोग्राफी, धार्मी की स्थल और परिटकों की पसंदीदा जगा के लिए जाना जाता है सहस्त्र धारा में कोई प्रवेशुल्क नहीं लगता है और सूर्योदय से सूर्यास्तों तक सभी दिन यह खुला रहता है बात करते हैं कुछ खास बात होगे बारे में देहरादून ऐसे परिटकों के लिए बहधी खास है जो सहासिक गतिवीदियों के शोकीन है और अपने दोस्तों या परिवार जनों के साथ एक रोमांचकारी ट्रिप पर जाना चाहते हैं साथी साथ पहाडों यहां का सूर्यास्त और मदमस्त कर देने वाली जलवाईू का अनुबव ले सकते हैं इसके अलावा देहरादून कई प्राचिन गुफाएं और प्राकरतिक जर्नों से घिरा हुआ इस्तान है यहां एक लोकप्रिय रोबर की गुफा है जो की पहाडियों से गिरी हुई है एक प्राकरतिक गुफा यहां बरफ के थंडे पानी का अनन ले और देहरादून परेटन इस्तलों में आने वाले यातरी अपनी खुबसूरत पिंक निकालने के लिए स्वतनत रहे प्राकरति प्रेमियों के लिए एक अन्य लोकप्रिय इस्तल लच्छी वाला भी है जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया जहां परेटक एकांट में बेद कर इसका मजान ले सकते हैं कर लेते हैं दोस्तों दून घूमने के बजट के बारे में तो आप लोगों को बता दू कि आराम से प्रतिव्यक्ति 5-6,000 रुपे के खर्चे में आप लोग दून घूम कर आ सकते हैं दोस्तो और यह दोस्तो एक medium budget है जिसमें कि आप लोग आराम से 2-3 दिन का stay यहां पर लेकर सभी जगाओ को अच्छे से घूम कर एक काफी अच्छा weekend मना सकते हैं एक काफी अच्छा tour आप लोग प्लान कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही था आशा करता ह कि आप लोगों को आज की मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी यदी पसंद आई है तो प्लीस लाइक दिस वीडियो और सब्सक्राइब तो मैं यूट्यूब चैनल ओ दोस्तो आज के लिए इतना ही था थैक्स फो वाचिंग बबाए